हलो एंड वेलकम टू स्टड़ी आईक्यू स्टड़ी आईक्यू के इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा भारत के जो फॉक डांसिज है भारत के फॉक डांसिज तो दो तरह के डांसिज है जो एक्जाम में आते हैं एक तो क्लासिकल डांस Classical Dance के उपर एक वीडियो डॉक्टर महिपाल सिंग राठोर दुवारा हिस्ट्री की प्लेलिस्ट के अंदर आपको मिल जाएगा उसमें उन्होंने सारे Classical Dances डिटेल में कवर किये हैं इस वीडियो में मैं Static GK में कवर करूँगा Folk Dances of India ये वीडियो मैं आप तक लेकर आ रहा हूँ अब मुझे आप Facebook पर फॉलो कर सकते हैं इसके लिए आपको ये URL अपने ब्राउजर में टाइप करना होगा www.facebook.com slash gauravgarg education तो भारत के जो folk और tribal dance हैं ये जो dance हैं ये अपना joy और happiness अपनी जो खुशी जाहिर करने के लिए हर राज्ये में मनाई जाते हैं और जैसे for example अगर कहीं पर किसी बच्चे का जन्म हुआ है किसी शादी में या ये सारे जो dance हैं इनको कहते हैं folk या tribal dance और ये जो dance हैं ये बहुत ज़्यदा simple होते हैं इनमें जो number of steps हैं वो भी बहुत कम होते हैं movement भी काफी कम होती है तो चलिए एक एक करके शुरू करते हैं और जो exam के लिए सब ज़्यदा important है वो मैं इस तरह से उन पे गोला लगा दूँगा जो सब ज़्यदा important है तो सबसे पहले आंद्र प्रदेश आंद्र प्रदेश का मशूर डांस जिसे कहते हैं कॉलट्टम कॉलट्टम या stick dance stick dance very very important इसके और भी नाम है जैसे kolanallu या kol kolanallu लेकिन आपको याद रखना है सिरफ कॉलट्टम इसके अलावा आंद्रा में और भी dance है fog dance गोबी, धिमसा और धमाल या कॉलट्टम stick dance इसमें देख सकते हैं ये हाथ में stick है असाम की बात करते हैं असाम का सबसे important dance है बी हू बहुत ज़्यादा important है बी हू dance अल्मोस हरीयर एक्जाम में पूछा आता है बी हू कौन से राज्य का निरित्त है answer है बी हू असाम का यानि कि यह जो dance है यह जो जवान नौजवान है वो करते हैं चाहे वो महिला हो या वो मर्द हो और इसके अलावा इसमें जो जल्दी-जल्दी जो dance steps है वो किये जाते हैं और hand movements के साथ किये जाते हैं इसके अलावा जूमुर जूमुर nach ये आदिवासी कम्यूनिटी का डांस है असाम की जूमुर नाच दो नाच और हैं जो थोड़े कम इंपोर्टेंट हैं एक है अली आई लगांग और दूसरा है बुगुर रुमबा आपको में याद रखने है बीहू और जूमुर तो ये है बीहू डांस असाम का नेक्स्ट अरुनाचल प्रदेश भारत का सबसे पूरवी राज्य है अरुनाचल प्रदेश यहां भारत में सबसे पहले सूरज निकलता है अरुन मतलब ही होता है सूरज हिंदी में अरुनाचल प्रदेश के पहला है बार्दो च्छम बारद ओच्छम बुराई की अच्छाई की बुराई पर जीत दिखाता है तो इसके अंदर जो पार्टिसिपेंट है वो कई सारे जानवरों की पोशाक पहन के नाचते है इसको बोलते हैं बारद ओच्छम दूसरा है लाइन and पीकॉग डांस Lion and Peacock Dance ये भी अरुनाचल परदेश का तो ये है भारदो चमा आप देख सकते हैं जानवरों की जो पोशाक है वो पहन के नाचा जा रहा है 36 गड़ की बात करते है 36 गड़ में पहला है रौत नाच रौत नाच ये एक traditional fog dance है और ये dance जो है तो गरबा सब जानते ही है गरबा, डांडिया ये तो बहुत पॉपुलर है जो नौर्थ साइड में भी बहुत पॉपुलर है इसके अलावा दो important हो रहे है एक है तिपपनी dance और किन्नौरी नाती किन्नौरी नाती और नामगिन तो ये है तिपपनी dance तिपपनी dance जो है ये सवराष्टर जो साउध गुजरात का सवराष्टर है उसके च्वरवाड रीजन का dance है और ये आप देख सकते हैं dance तिपपनी dance चलिए गोवा की बात करते है गोवा के जो मशूर dance है वो है तरंगमल, देखनी, धालो, धंगर और फुगडी ये सब आपको यादी करने है इनमें जो दो सब ज़्यादा important है वो हैं तरंगमल और देखनी हरियाना की बात करते है हरियाना के सारे के सारे dance बहुत important है मैंने एक special video भी बनाया है हरियाना के उपर हरियाना जी के उसमें सारे dance के बारे में बहुत detail में बताया है कि हरियाना में कौन सा dance किस occasion पर करते हैं, अगर मान लो बेटा हो तो कौन सा dance करते हैं, बेटी हो तो कौन सा करते हैं, या चांदनी रात पर कौन सा करते हैं तो वो आप वीडियो देखना ना भूलें, हर्याना जी के. धमाल डान्स और फाग डान्स. यह सारे मैंने डिटेल में एक्स्प्लेइन की हैं हर्याना जी के विडियो के अंदर. तो यह जूमर डान्स है. अब बात करते हैं हिमाचल की. हिमाचल में हैं लुद्धी डान्स, मुंजरा, कनयाला, गिद्धा परहों, गिद्धा परहों और ह केरल, केरल में थेयम, जिसे कालियट्टम भी बोलते हैं, कालियट्टम यह सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट डान्स है केरल का, थेयम या कालियट्टम और थुलाल, थुलाल. इसके अलावा थिरयट्टम, ओपन्ना, मरगम कली, थिटम्बू निरितम, चक्यार कोथू और च मध्य परदेश की बात करते हैं, मध्य परदेश में मठकी, फुलपती, ग्रिदा, माच, चारकुला और तेरताली, यह सारे याद रखने हैं आपको, तेरताली, चारकुला, मठकी, फुलपती, ग्रिदा और माच, यह है मठकी डान्स, मध्य परदेश का महशूर, इस्ट के जो डान्स हैं वो जरनली नहीं आते हैं, फेस्टिवल जादा पूछते हैं, फिर भी आप अपनी नॉलिज के याद रख सकते हैं, मनिपूर का है थांगता, थांगता को बोलते हैं the art of the sword and spear, ये एक martial art form है, जो मनिपूर की exclusive है, तो ये बहुत important है थांगता और धोल मिजोरम का है चेरो डान्स या बैंबू डान्स, ये है चेरो डान्स, नागा लेंड का है चांगलो या सुआलू डान्स, चांगलो या सुआलू डान्स, ओडिशा, ओडिशा का है घुमूरा डान्स, गोती पुआ, नाक्चनी, बाग नाच या टाइगर डान्स जिसे कहते ह बाग देखिए इसमें जो टाइगर है उसकी यूनिफॉर्म पहनी हुई है पंजाब की बात करते हैं पंजाब के बहुत ही असान है क्योंकि बहुत ज़्यादा कॉमन है गिद्दा, भांगडा, मलवाई गिद्दा, जूमर, कार्ती और किकली सारे आपको याद रखने है भांगडा, गिद्दा, मलवाई गिद्दा, जूमर, कार्ती और किकली पुड्डुचेरी का है गरादी डांस, किंद्र शाषित परदेश, सिक्किम का है सिंगी च्छाम राजस्थान के तो बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट है, घूमर, यह जूमर से इसको गन्फ्यूज नहीं करना है, यह घूमर है, कलबेलिया, भवई, भवई is very very important, and कच्छाई गोडी, कच्छाई गोडी, यह है कलबेलिया, राजस्थान का, यह आपको पस्चे मंगाल की बात करते हैं, पस्चे मंगाल में तीन है, जात्रा चउख और काठी, तीनों ही बहुत important है, जात्रा, चाओ और कठी, लक्षदीप का है लावा, लावा, उत्तर प्रदेश में नोटंकी, रासलीला, जोरा, चपली और जैता, पांचों ही बहुत important है, नोटंकी, रासलीला, जोरा, चपली और जैता, ये है रासलीला, जमु कश्मीर के दो बहुत important है, रौफ थंडवं, दप्पू और लंबाडी त्रिपूरा की बात करते हैं उत्तरपूर विराज्य होजगिरी, गोरिया और लेबांग बोमनी उत्राखंड, चोलिया, जागरास, थाली जद्दा, जहनता और बरादनाट और सबसे अंत में बिहार के बहुत ज़्यदा इंपॉर्टेंट हैं पांचो ही बहुत इंपॉर्टेंट हैं तो ये थे कुछ इंपॉर्टेंट फॉक डांस इनमें से कम से कम एक कोश्चन आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं ये था स्टैटिक जी के, थैंक यू